महादेव हमारी पूजा से इतने आनंदित हुए, इतने प्रभावित हुए, कि निसंदे उन्हें तक पुरुष समुदाय की पूजा विदी सबसे अधिक प्रिय है नहीं नहीं देवराज, आप महादेव की प्रसंजा देख पातें, जब हमने उनका विशेक किया था, दुग्द की नदिया बहादी थी और आप देखेगा, इशान समुदाय की विदी ही, उनकी पूजा अर्चना के लिए सर्फ से गोशित की जाएगी महादेव को भस्म से अधिक प्रिया कुछ भी नहीं इसलिए हमेशा वो भस्म रमाय रहते हैं, और हमने भी कोई कमी नहीं छोड़िये हैं, उनको भस्म से विबूशित करने में महादेव तो एक बेल पत्र से खीचे चले आते हैं, ये बात जगविदित है महादेव को आने तो दीजिये दीजिये पेताजी आपकी इच्छा नुसार सभी समुदायों ने आपकी पूजा की है वे सभी आपका निर्णय जानने के लिए अत्यन उच्छुक है मुझे सभी भक्तों की पूजा विधी स्विकार रहा किन्तो कोई विधी किसी से श्रेष्ट नहीं किसी की भी भक्ती किसी से श्रेष्ट नहीं श्रेष्ट है तो केवल उस भक्त के भक्ती जो इस श्ण भी मेरी पूजा करना है प्रभू, वो कौन सा भक्त है हाँ महादेव आपके सभी भक्त यहां पर उपस्तित है और सभी ने आपकी पूजा पूण कर ली फिर आपका यह संकीत इस भक्त की ओने हाँ प्रभू, हम सभी भी यही जानना चाहते है कि आपका वो ऐसा कौन सा भक्त है जिसकी भक्ती से आप पहत प्रसन है क्ढ़ करे था क्या प्रस प्रसन है हुआएंon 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 कि शमा कीजेगा महादेव आपकी पूजा आरंभी करने वाला था कि मेरी द्रिश्टी इन दोनों पर पड़ी तंधकने के लिए वस्तर नहीं था इस बालक ने कपसे आहार ग्रहन नहीं किया आपको अर्पित करने के लिए मैं जो भी लाया था मैंने इन्हें समर्पित कर दिया हूँ किन्तो आप नहीं ने जो कुछ भी अर्पित किया वो मुझे ही अर्पित हुआ है नाराय यही तो है मेरी सच्ची उपासना संसार से दीन दा, भूख और हिंसा को दूर करना वेदभाव भी हिंसा ही है किसी का अनादर भी हिंसा है किसी की उपेक्षा भी हिंसा है मेरी सच्ची उपासना है मेरे समाज बेशान्ती और हिंसा किस्था बना निर्बलों की सेवा और उनका सतका है नाराय, आपने मेरे सभी भक्तों के लिए मेरी पूजा की सर्वोत्तम विधी प्रस्तुत करती है और यही विधी मुझे सबसे प्रीव है दुग्द अर्पित करना यदि वक्त के मन को दुग्द की भाती निर्मनला बनाए तो यह व्यर्थ है यह अर्बन व्यर्थ है क्योंकि इस अंसार में नजाने कितने ही शिशू केवल इस भूग से अकाल मृत्यों को प्राप्त हो रहे ऐसे में दुग्द अर्पित करने का उचित स्थान मेरा विक्रह नहीं अभी तो वो शिशू है जो मेरा शर्त है और उपेक्षित है जब तक इस अंसार में कोई भी शिशू भूगा है समझ लो कि मैं भूगा और मेरी शुदा तभी शान्त होगी जब उस नहरा शर्त शिशू को आहार में देखा जब तक इस संसार में कोई भी जीव व्यतित है समझ लो कि मैं व्यतित हूँ जब तक संसार में अन्याय और भेद भाव है ये समझ लोक में प्रती पल बीड़े दो संसार की शान्ती में ही मेरे मन की शान्ती पंच महाभूतों का महाभाग है जब जल द्वारा मेरे अभी शेक्स जीवन दाए जल की अब मानना नहीं होती है क्या ये जल का सरोत्तम भी होग है क्या श्रद्धा और विश्वास को प्रकट करने के जल कारपन वर्यापत है क्या निर्जल पूजा करने से मैं मन की भावनाओं को मात्व नहीं दोगा जल आत्मा की सजीवनी है असंक्य मनुश्व जीव जनतू जल के आभाव में चीवित रहने के लिए बिवश रहते है नजाने कितने व्यक्ति जल की एक बून के लिए दिर्शित रहते है ऐसे मैं जब नदी की भावती जल मुझ पर अर्पित किया जाए मुझे पीड़ा होती है जल शरीर का संचालक है यदि मेरे भक्ते से जीवन सुरक्षाहे दुआर्पित करेंगे मैं तब भी मद्द हो उठोगा पेल पत्र मुझे अतीपरिया है यह मेरा संताप हरते है ददूरा मुझे प्रिया है यह मुझे शान्ती दिता है कि तो यदि संसार शान्ती का युद्ध शेत्र बना रहेगा मेरे स्वजनों के बीज सरे महा युद्ध छिड़ा रहेगा तो मात्र ददूरा और बेल पत्र अर्पित करते से मेरे मन को शान्ती कैसे मिल जाएगी मेरी पूजा संपन्न कैसे हो जाएगी उपासना में यदि मेरे जैसे हो जाने का भाव है तो मेरी सच्ची उपासना है यदि उपासना का भाव मेरे लुग और मेरे समीप आने की काम ना है तो सच्ची कूजा और भाव ना है तुम मन में स्वरन कराऊ मैं सुनता हूँ तुम मन में मुझे बुकारों मैं आता हूँ मुझे कुछ नहीं चाहे यदि तुम मन को शिम्मय बनाते हूँ तो वही मेरा शांती से परिपोर्न कहलाश है वही मेरी सुन्दर काश है वही मेरी उज्जैनी है कौन सी विधी? कैसी विधी? अपने आप से पूछो कि पूजा का अर्थ क्या है? पूजा तो क्यों एक माध्यम है मुझे तक पहुचने का मुझसे जुडने का मुझसे एक होने का किन्त जोब मुझे ही विभाजित करते वो मुझसे एक कैसे हो शकता है कैसे जुड़ सकता है उससे जो अपनी भक्ती के मार्ग को औरों के मार्ग से श्रेष्ट समझे उसकी पूजा में सदै वहंकार विद्यमान होगा पूजा करने के लिए श्रेष्ट दाका नहीं समानता का भावा अश्चक समानता केवल उनमें ही आ सकती जिनका मन अपने आराध्य के प्नती समर्पे थो क्या पूजा साधनों पर आश्रत है सामग्री पर आश्रत है विधी पर आश्रत है या भक्त के भाव पर उनके विचारों हो यदि पूजा करते समय व्यक्ति को ये स्मर्ण रहे कि वो कितनी श्रत्धा कितने समर्पन और कितनी भव्यता से पूजा कर रहा तो वो पूजा नहीं जिस व्यक्ति के मन में ये विचारों कि उसके पास पूजा के परियाप्त साधन नहीं तो पूजा उसकी भी सच्ची नहीं होती पूजा तो केवल वही सच्ची है जब भग्त के मन में अराथ्य के अतिरिक्त कोई विचार नहाँ कोई संकोच नहाँ भग्त को ये अनुपूती हो कि वो अपने अराथ्य से पिथक नहीं उसके अराथ्य उससे पिथक नहीं और जो भग्त ऐसा सोचेगा वो वक्ती के अन्यमारकों का भी सम्मान करेगा मुझे पाने के लिए किसी और व्यक्ती को माध्यम बनाने के आवशक्ता नहीं क्योंकि भग्त मुझे अपने मन की पवित्रता से प्राप्त कर सकता यदि भग्त का मन ही निश्चल नहीं तो किसी और के माध्यम हो जाने से वो कैसे संभव हो जाएगा और यदि मन ववित्र है तो फिर माध्यम के आवशक्ता ही क्यों मेरी प्रार्थना करने के लिए प्रेम पून हृदय चाहे ऐसा हृदय जो जीवन के प्रते किशन प्रेम पून है और ये दबी समभव है जब व्यक्ति सबसे पहले अपने आप से प्रेम करना सीखे अपने आप से चुड़ना सीखे जब तक व्यक्ति को अपने मन में वित्यमान दर्फ्यता की पहचान नहीं होती वो दूसरों में भी उस दिव्यता को नहीं देख सकता झाल